कितनी भी कड़कड़ाती ठंड हो, सिर्फ एक लड्डू खा लो, एकदम से गर्मी आ जाएगी। और साथ ही ये लड्डू आपको कमज़ोरी, थकान, बहुत सारी बीमारियों से बचाते हैं, ताकत देते हैं, बहुत ही लाजवाब हैं टेस्ट में और ऐसे हैं कि मुंह में जाते ही घुल जाएंगे। एक लड्डू आपको तोड़ के दिखाती हूँ, ये देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू हैं, ना कोई काजू बादाम, ना कोई देसी घी का इस्तेमाल हुआ है, बहुत ही लाजवाब लड्डू हैं। आइए देखते हैं इसे कैसे बनाते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा, geetakinnu recipes Hindi में एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ।
तो यहाँ पे मैंने एक कप सफ़ेद तिल ले लिए हैं। सफ़ेद तिल में बहुत ज़्यादा कैल्शियम होता है और ये बहुत ज़्यादा गर्म होते हैं। जब लड्डू हम खाएंगे तो हमें बहुत ज़्यादा गर्मी महसूस होगी, ठंड दूर भाग जाएगी इन लड्डुओं को खाने पे। यहाँ पे ये जो तिल हैं कच्चे होते हैं, इन्हें हमें भूनना है। तो यहाँ पे धीमी धीमी आंच पे हम इसे चार से पाँच मिनट भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए और जो लड्डुओं का स्वाद है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है जब इन्हें हम भून कर यूज़ करते हैं। चार पाँच मिनट लगते हैं, एकदम धीमी आंच पे आपको भूनना है। जब लगे आपको कि इसका कलर हल्का हल्का चेंज होना शुरू हो गया है, गैस बंद कर दें और इसे हम दूसरी प्लेट में शिफ्ट कर लेते हैं। इसी कढ़ाई में नहीं छोड़ना है, नहीं तो ये जल जाएंगे। यहाँ पे देखिए किस तरह से हल्का हल्का सा इसका कलर चेंज हो गया है। अब ये काफ़ी गर्म है तो इसे हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। अब यहाँ पे सेम कढ़ाई फिर से मैंने ली है और इसके अंदर एक कप मैंने मूंगफली का इस्तेमाल किया है। ये कच्ची मूंगफली है इसलिए हम इसे भूनेंगे। मूंगफली भी जो होती है बहुत ज़्यादा ताकत देती है और ये ठंड को दूर भगाती है क्योंकि गर्म होती है। तो यहाँ पे मूंगफली को मैंने सात आठ मिनट के लिए धीमी आंच पे भून लिया है। इसका जो छिलका है वो काफ़ी अच्छे से इसका कलर चेंज हो गया और जब मसल के देखेंगे ना तो छिलका उतरने लगेगा। तो इसे मैं ठंडा होने के लिए छोड़ देती हूँ। अब सेम कढ़ाई में मैंने एक कप नारियल लिया है, जो सूखा वाला नारियल होता है हमारे घर में, उसे मैंने कद्दूकस करके यहाँ पे यूज़ किया है। इसे मैं टेस्ट के लिए डाल रही हूँ, वैसे नारियल भी बहुत अच्छा होता है हेल्थ के लिए। तो यहाँ पे नारियल को हम हल्का सा भून लेंगे दो मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं भूनना, बहुत जल्दी भुन जाता है। तो दो से तीन मिनट भून के मैंने गैस बंद कर दी है, कढ़ाई में छोड़ दूंगी इसे। यहाँ पे जो तिल है वो बहुत अच्छे से ठंडा हो गया है। अब हमें तिल को पीसना है और यहाँ पे मैं पूरा तिल नहीं पीसूंगी, आधा पीसूंगी, आधा मुझे साबुत रखना है। तो आधा तिल मैं इस तरह से मिक्सी के जार में डाल देती हूँ और कैसे पीसना है वो भी मैं आपको बताती हूँ। आपको सिर्फ टेन सेकेंड्स के लिए मिक्सी को चलाना है, बारीक पाउडर नहीं बनाना है, हल्का सा दरदरा पाउडर आपको रखना है। ज़्यादा चला देंगे तो बहुत बारीक हो जाएगा, तो बारीक नहीं करना है। मैं आपको दिखाती हूँ, ये देखिए इस तरह का दरदरा पाउडर आपको तैयार करना है। अब इसे मैं एक बड़े बर्तन में निकाल लेती हूँ क्योंकि हम इसी में लड्डू बनाएंगे। तो यहाँ पे मैंने पिसा हुआ तिल डाल दिया है और जो साबुत तिल मैंने बचा के रखा था वो भी इसमें डाल दिया है। दोनों को मिक्स कर देंगे अच्छे से।
तो ऐसा करने से लड्डू टेस्ट में भी अच्छे लगेंगे और देखने में भी बहुत सुंदर लगते हैं। जो नारियल हमने भून के रखा था वो भी इसमें मिला देंगे। अब आप चाहे तो नारियल स्किप भी कर सकते हैं, मन चाहे तो इसमें डाल भी सकते हैं, आप चाहे तो काजू बादाम भी भून के डाल सकते हैं। यहाँ पे मूंगफली जो है वो ठंडी हो गई है और देख सकते हैं कितने आसानी से इसका छिलका उतर रहा है। मसल मसल के इस तरह से इसका छिलका उतार लेंगे और इसे साफ कर लेंगे। अब जो मूंगफली है इसे भी हमें दरदरा पीसना है, मोटा मोटा ग्राइंड करना है, बारीक पाउडर नहीं बनाना है। तो मिक्सी को हम टेन टेन सेकेंड्स के लिए पल्स दे दे के रोक रोक के पीसेंगे, एकदम से लगातार पीसेंगे तो बारीक पाउडर बन जाएगा। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने मोटा दरदरा पाउडर मूंगफली का तैयार किया है। इससे ना लड्डू का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। अगर ज़्यादा बारीक कर देंगे तो मज़ा नहीं आएगा खाने में। सारी चीज़ों को इस तरह से मिक्स कर देंगे। अब ये हमारा मिक्सचर तैयार है। इससे हम बनाएंगे लड्डू। तो आज इसमें मैं गुड़ का इस्तेमाल कर रही हूँ। तो यहाँ पे मैं 400 ग्राम गुड़ ले रही हूँ। इसके लिए कोई सा भी गुड़ जो आपके पास हो वो ले सकते हैं। उसको छोटे-छोटे टुकड़ों में इस तरह से तोड़ लीजिए। गैस को ऑन कर देंगे और इसमें थोड़ा सा पानी मैं ऐड करूँगी, कोई घी का इस्तेमाल नहीं कर रही हूँ। आप चाहे तो इसमें घी डाल सकते हैं एक दो चम्मच, पर मैं यहाँ पे नहीं डाल रही हूँ। दो से तीन चम्मच आपको पानी डाल देना है और गैस को मीडियम पे कर देना है। फिर इसे लगातार आपको चलाते रहना है जब तक कि गुड़ अच्छे से पिघल ना जाए। मैं आपको बताऊंगी कैसे पता चलेगा कि गुड़ को कितना पकाना है, क्योंकि जब भी आप तिल और गुड़ के लड्डू बनाते हैं तो वो बाद में हार्ड हो जाते हैं, टाइट हो जाते हैं और खाने में दिक्कत होती है। तो मैं आज सही तरीका आपके साथ शेयर कर रही हूँ कि कैसे हम लड्डू बनाएं कि वो सॉफ्ट बने, जब हम खाएं तो खाने में मज़ा आए। तो यहाँ पे जो गुड़ है काफ़ी अच्छे से घुल चुका है, इसमें झाग बनने शुरू हो गए हैं। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ। कटोरी में पानी ले लेंगे और इस तरह से थोड़ा सा गुड़ इसके अंदर डालेंगे। तो अब क्या होगा, जैसे हमने डाला ये ठंडा हो गया, इस तरह से उठाने की कोशिश करेंगे, पर अभी आप देख सकते हैं बहुत गीला है, उठ नहीं रहा है। थोड़ी देर और पकाएंगे, एक दो मिनट, फिर से चेक करेंगे और फिर से इसे उठाने की कोशिश करेंगे। ये देखिए, पर इस टाइम जब मैं इसे उठा रही हूँ तो ये इकट्ठा हो गया है। हाथ में लेते हैं और हाथ में ये आसानी से आ गया। अब इसकी बॉल बनाएंगे। एक सॉफ्ट सी बॉल बन रही है। ये देखिए कितनी सॉफ्ट बॉल बनी है। बस इतना ही गुड़ को पकाना है, इससे ज़्यादा नहीं पकाना है। इससे ज़्यादा पकाएंगे ना, अगर हार्ड बॉल बनेगी तो आपके लड्डू भी हार्ड बनेंगे। इस तरह की सॉफ्ट बॉल बननी चाहिए। ये देखिए, मैं एक बार आपको फिर से दिखा देती हूँ। ये देखिए कितनी सॉफ्ट है, एकदम लचीली है। बस इससे ज़्यादा नहीं पकाना है गुड़ को। मैंने गैस बंद कर दी है। एक तरीका मैं आपको और दिखाती हूँ। इस गुड़ को मैं थोड़ा सा इस मिक्सचर में डालूंगी इस तरह से।
और फिर मैं इससे लड्डू बनाने की कोशिश करूँगी। अगर ये लड्डू बंध जाता है तो इसका मतलब गुड़ हमारा परफेक्ट पक चुका है। इस तरह से इकट्ठा करेंगे और इसके लड्डू बनाने की कोशिश करेंगे। ये देखिए मैं आपके सामने ही लड्डू बना रही हूँ। ये थोड़ा हाथ में चिपक रहा है, आप चाहे तो पानी लगा सकते हैं हाथ में। और ये देखिए कितनी आसानी से इसका लड्डू बन गया, एकदम सॉफ्ट लड्डू है, बिल्कुल भी हार्ड नहीं हुआ है। तो ये तरीका है, कभी भी आप तिल गुड़ गुड़ के लड्डू बनाए ना तो इस तरीके से बनाएंगे तो एकदम सॉफ्ट बनेंगे। अगर अपने तरीके से आपने बहुत बार ट्राई किया होगा, हार्ड बन जाते होंगे। तो ये मेरा, मेरी मम्मी का और मेरी दादी का तरीका है जो मैंने उनसे सीखा है लड्डू बनाने का। तो इस तरह से गुड़ जो पक चुका है उसे मैं थोड़ा-थोड़ा इस तरह से इस मिक्सचर में डालूंगी और हाथ नहीं लगाना है क्योंकि बहुत गर्म है गुड़, इसलिए किसी भी चम्मच से, स्पैचुला से आप इस तरह से इसे मिक्स करिएगा। तो थोड़ा-थोड़ा करके गुड़ डालेंगे ताकि हमें भी आइडिया हो जाए कि कितने गुड़ की ज़रूरत है। अगर चाशनी बच जाती है तो आप उसे किसी और चीज़ में इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे थोड़ी-थोड़ी चाशनी मैं इसमें डालती जा रही हूँ और ये देखिए पूरा अच्छे से मिक्स हो गया। हल्की सी चाशनी बची थी जो कि मैं यूज़ कर लूँगी किसी और रेसिपी में या फिर कोई और चीज़ बनाने में। तो यहाँ पे ये देखिए बहुत अच्छे से पूरा जो मिक्सचर है ये देखिए मिक्स हो गया। इससे ज़्यादा अगर मैं गुड़ डालूँगी तो वो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। तो बस हाथ में थोड़ा पानी लगाएंगे इस तरह से और फटाफट से गरम-गरम में ही हमें लड्डू बांधने हैं। अगर ये मिक्सचर ठंडा हो जाएगा तो फिर आपके लड्डू नहीं बंधेंगे। तो आप किसी की हेल्प ले सकते हैं और गरम-गरम में ही पानी हाथ में लगाते जाइए, बिल्कुल भी गर्म नहीं लगता है, फटाफट से इसके लड्डू बनते जाते हैं। ये देखिए अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हैं तो किसी की हेल्प ले लीजिएगा, जल्दी जल्दी बनाइएगा गरम गरम में, नहीं तो ठंडे हो गए तो फिर ये आप लड्डू इसके नहीं बना पाएंगे। तो ये ट्रिक होती है जो आज मैंने आपके साथ शेयर की है। कोई भी इस ट्रिक को आपको नहीं बताएगा, बहुत ही कमाल की ट्रिक है। मैं बहुत टाइम से इसे यूज़ कर रही हूँ और मैंने अपनी मम्मी से और मेरी दादी से सीखा है, जैसे कि मैंने बताया आपको। बहुत ही कमाल के लड्डू बनते हैं। एक बार इस तरीके से ट्राई करिएगा और फिर लिख के बताइएगा आपको ये लड्डू की रेसिपी कैसी लगी। बहुत ज़्यादा खर्चा नहीं है, काफ़ी सस्ते पड़ते हैं। आप इसे ज़्यादा क्वांटिटी में पूरी सर्दी बना के खा सकते हैं। तो बहुत लोग कहते हैं कि मैम हम काजू बादाम नहीं खरीद सकते, तो आप इस तरह से इन लड्डुओं को बनाइए। टेस्ट में भी बहुत ज़्यादा लाजवाब है, साथ ही हेल्दी बहुत ज़्यादा है। तो एक लड्डू दो लड्डू आप डेली खाइए, आपको बहुत अच्छे लगेंगे खाने में, साथ ही आपकी ठंड भी भागेगी और ताकत भी बहुत ज़्यादा मिलती है इन लड्डुओं से। ये देखिए कितने सॉफ्ट लड्डू हैं, खाएंगे तो जाते ही मुंह में घुल जाएंगे। तो आज की वीडियो अच्छी लगी हो, हेल्पफुल लगी हो तो लाइक करिएगा, दूसरों के साथ शेयर करिएगा, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा और चैनल पे पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। फिर मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ। Till then good bye.